नमस्कार मित्रों, आज बात करेंगे इस प्यारे से पौधे कॉलियस के बारे में। तो अगर आपको gardening का शौक़ है, अलग-अलग तरीके के plants रखने का शौक़ है, तो ये आपको ये पौधा ज़रूर पसंद आएगा। और हो सकता है कि आपके घर पे पहले से भी अवेलेबल हो, क्योंकि ये कई वैरायटीज़ में आता है। इसके पत्तों का थोड़ा शेप छोटे बड़े में भी अवेलेबल होता है और कलर्स बहुत सारे इसके अवेलेबल होते हैं, ग्रीन कलर में, हल्के पिंक कलर में, जैसे कि मरून कलर वाला मेरे पास है, पत्तों के अलग-अलग डिज़ाइन में आपको अवेलेबल होता है। तो बहुत सारी वैरायटीज़ हैं और सभी वैरायटीज़ इसकी देखने में बहुत सुंदर लगती हैं। और ख़ास बात इसमें यह है कि इसमें फूल भी निकलते हैं, बट फूल से ज़्यादा जो इसका शो है देखने में पत्ती पत्तियाँ ज़्यादा देखने में सुंदर लगती हैं। तो इसलिए हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा घना बनाने की कोशिश करते हैं। और घना बनाने के लिए आपको एक काम करना पड़ता है, वो है कटिंग। अगर ये पौधा सीधा मतलब बड़ा हो रहा है तो आपको इसकी कटिंग करनी होगी। जैसे कि आप देख सकते हैं, पहले ये प्लांट ऐसा था और जब हम इसको लेके आए थे इससे भी छोटा था। फिर हमने इसकी कटिंग की। कटिंग ज़रूरी होती है इसके में नए पत्ते लाने के लिए। फिर ये ऐसा हो गया। साथ वाले की कटिंग थोड़ा लेट हुई थी इसलिए वो कैसा है आपको दिखाई दे रहा है, तो इसे इसीलिए कटिंग करना ज़रूरी है। फिर कटिंग करने के बाद इसमें धीरे धीरे छोटी छोटी पत्तियाँ आनी स्टार्ट हुई। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये अभी जो प्रेजेंट प्लांट है उसके पहले का इसकी वीडियो है। तो फिर इसकी छोटी छोटी पत्तियाँ कुछ इस तरह की दिख रही थी। और मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, जो साथ वाला पौधा है उसमें कुछ पत्तियाँ थोड़ी सी सूखी सूखी सी नज़र आ रही हैं। उसका नॉर्मल सा कारण ये है कि इस पर ये जो जहाँ पे रखा था इस पर धूप थोड़ा ज़्यादा पड़ रही थी, तो इस पौधे को आपने ज़्यादा धूप में नहीं रख नहीं रखना, नहीं तो इसकी पत्तियाँ जो होती हैं सूख जाती हैं, जल जाती हैं। और इसमें रंगत ज़्यादा शाइनी पत्ते तभी आएंगे जब इसको आप सेमी शेड एरिया में रखेंगे। हाँ, धूप की रोशनी इसके लिए ज़रूरी है, हर एक पौधे के लिए ज़रूरी होती है। एकदम से आपने शेड में नहीं रखना, बट थोड़ी सी धूप पड़े, ज़्यादा धूप पड़ेगी तो इसकी पत्तियाँ ख़राब हो जाएंगी। और इसमें आपने पानी का भी ध्यान रखना है, क्योंकि जो इसमें पानी पड़ता है ना ज़्यादा रहे ना कम रहे। अगर ज़्यादा रहेगा तो आपको पता है पौधे में सड़ने की प्रॉब्लम आती है, और अगर कम रहेगा तो ये पौधा सूख सा जाता है। तो आपको इसमें पानी कम भी रखना। मैं मैं दिखाता हूँ कि जो इसमें पानी कम होता है तो ये कैसा रिएक्ट करता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जब इस पौधे में पानी की कमी होती है तो ये कुछ इस प्रकार इसकी पत्तियाँ नीचे को झुक जाती हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये पौधा ऊपर रखा है, साइड में रखा है, इस पर पूरा दिन धूप नहीं पड़ती। बट फिर भी आपको इस पौधे में, अगर आपको ये पौधा हमेशा हरा भरा चाहिए तो आपको इसमें रेगुलर बेसिस पे पानी डालना पड़ेगा, क्योंकि अगर इसमें मिट्टी हल्की सी भी सूख जाती है, थोड़ी सी सूख जाती है, तो ये पौधा बिल्कुल ऐसे पत्तियाँ मुरझा जाती हैं। और फिर देखिए ये पौधा वैसे देखने में कितना सुंदर लगता है, अभी कैसा लग रहा था। और पानी डालने के बाद आप देख सकते हैं सेम प्लांट है, कितना सुंदर लग रहा है। और इससे पहले आपने देखा कि कैसा लग रहा था ये, तो इसलिए इसमें आपने पानी का इसका ध्यान रखना है।
और एक बात और कि जब इसकी आप कटिंग करते हैं टिप्स की, तो उस कटिंग को आप लगा सकते हैं और भी पौधे उसे तैयार कर सकते हैं। प्रोपगेशन इसकी बड़ी ही ईजिली होती है। अगर आपकी नॉर्मल गार्डन सॉइल है, उपजाऊ मिट्टी है, तो उसमें कोई भी खाद की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, नहीं तो आप इसमें गोबर वाली खाद ऐड कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं जैसा कि ये जितने भी प्लांट हैं, आपने साइड में पाम देख रहे हैं, ये स्नेक प्लांट है, जेड का प्लांट है, ये सारे मेरे प्रोपगेशन के द्वारा तैयार किए हुए प्लांट हैं। जो पाम है उसके साइड से जो स्टेम्स निकलती हैं, नए नए पत्ते, उनके द्वारा तैयार किए गए हैं। और बाकी ये जेड और ये ये जो स्नेक प्लांट है सारे प्रोपगेशन के द्वारा तैयार किए गए हैं। और आप भी इसी तरह प्रोपगेशन के द्वारा अगर आप इस प्लांट को और भी मल्टीपल plants में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और बाकी जो मेरे साथ के plants हैं, अगर वैसे भी plants आपको मल्टीपल plants कन्वर्ट करें तो स्नेक प्लांट है उसकी प्रोपगेशन आराम से होती है, जेड प्लांट की आराम से होती है, बाकी पाम वगैरह और उसके साइड से जो plants निकलते हैं नए, उनको आप अलग करके एक नए गमले में लगा देंगे तो वो भी आपका एक नए प्लांट के रूप में चल जाएगा।